हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका के अंतर्गत विषय सामाजिक विज्ञान लेके आए हैं, जो कक्षा सातवीं के है। और यह एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा सत्र 2022-23 के लिए बनाया गया है। और चलिए आज हम क्या देखेंगे, अध्याय चार। अध्याय चार में क्या है, मुगल साम्राज्य। मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? मुगल साम्राज्य की स्थापना बाबर ने की थी। तो इसके जो प्रश्न उत्तर है उन्हें देखते हैं। इसका प्रश्न एक क्या कह रहा है, मुगल कौन थे? प्रश्न एक क्या है, मुगल कौन थे? चलिए इसका उत्तर, मुगल दो महाशासक वंशों के वंशज थे। मुगल कौन थे? मुगल दो महान शासक वंशों के वंशज थे। माता की ओर से मंगोल शासक चंगेज खान और पिता की ओर से तुर्की के शासक तैमूर के वंशज थे। परंतु मुगल अपने को मुगल या मंगोल कहलवाना पसंद नहीं करते थे। इस प्रकार प्रश्न नंबर एक का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर दो, दो देखिए, बाबर द्वारा किस युद्ध में वह कब इब्राहिम लोदी को पराजित किया गया था? तो उत्तर देखिए, बाबर ने पांचवें आक्रमण में उसने दिल्ली के अफगान शासक इब्राहिम लोदी को अप्रैल 1526 ईस्वी में पानीपत के प्रथम युद्ध में परास्त किया था। प्रश्न क्या था, बाबर द्वारा किस युद्ध में वह कब इब्राहिम लोदी को पराजित किया गया था? तो उत्तर हो जाएगा, बाबर ने पांचवें आक्रमण में अब उसने दिल्ली के अफगान शासक इब्राहिम लोदी को अप्रैल 1526 ईस्वी में पानीपत के प्रथम युद्ध में परास्त किया। इस प्रकार प्रश्न नंबर दो का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर तीन देखिए, मनसबदार से क्या आशा है? लिखिए उत्तर देखिए, मुगलों की सेवा में आने वाले नौकरशाह, मुगलों की सेवा में आने वाले नौकरशाह मनसबदार कहलाए। मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कोई मनसब यानी कोई सरकारी हैसियत अथवा पद मिलता था। यह मुगलों द्वारा चलाई गई व्यवस्था थी। इस प्रकार प्रश्न नंबर तीन का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर चार देखिए, अकबर की राजस्व व्यवस्था का संक्षेप में वर्णन कीजिए। अकबर की जो राजस्व व्यवस्था थी उसका संक्षेप में वर्णन करना है। तो चलिए इसका उत्तर, अकबर ने पिछले दस सालों की फसलों के पैदावार और मूल्य के आधार पर दस साला नामक नाम की नवीन एक प्रणाली लागू की। अकबर ने पिछले दस सालों की फसलों के पैदावार व मूल्य के आधार पर दस साला नाम की नवीन एक प्रणाली लागू की। इस व्यवस्था को लागू करने में उनके राज्य राजस्व मंत्री टोडरमल ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। साथ ही प्रत्येक सूबे को राजस्व मंडलों में बांटा गया व अलग-अलग फसलों की अलग-अलग राजस्व तय की गई। इस प्रकार प्रश्न नंबर चार का उत्तर यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न आता है प्रश्न नंबर पाँच, अबुल फजल द्वारा लिखित अकबरनामा, किसके द्वारा? अबुल फजल द्वारा लिखी गई अकबरनामा में किन बातों का विवरण मिलता है, लिखिए। चलिए इसका उत्तर देखते हैं।
अबुल फजल ने अकबरनामा की पहली जिल्द में अकबर के पूर्वजों का बयान है और दूसरी जिल्द में अकबर के शासनकाल की घटना का विवरण देती है और तीसरी जिल्द में आईने आईने अकबरी है। इसमें अकबर के प्रशासन, घराने, सेना और राजस्व का विवरण मिलता है। इस प्रकार अब्दुल फजल द्वारा लिखित अकबरनामा की हमने तीन बातें यहाँ पे आपको बता दी। इस प्रकार प्रश्न नंबर पाँच कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर छः देखते हैं। अकबर की प्रशासनिक व्यवस्था की विशेषताएं लिखिए। चलिए उत्तर। प्रशासन की मुख्य अभिलक्षण अकबर ने निर्धारित किए थे और इसका विवरण विस्तृत, इसका, इनका विस्तृत वर्णन अब, अबुल फजल की अकबरनामा विशेषकर आईने अकबरी में मिलता है। अबुल फजल के अनुसार साम्राज्य कई प्रांतों में बटा हुआ था, जिन्हें सूबा कहा जाता था और सूबों को प्रशासक सूबेदार कहलाते थे, जो राजनीतिक तथा सैनिक दोनों प्रकार के कार्यों का निर्वाह करते थे। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर छः कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर छः, जहांगीर के दरबार पर नूरजहाँ के प्रभाव का विवरण कीजिए। देखिए जो जहांगीर था, जहांगीर कौन था? अकबर का लड़का था और जहांगीर इनकी उपाधि थी और इनका सही नाम था सलीम। तो चलिए जहांगीर के दरबार पर नूरजहाँ के प्रभाव का विवरण लिखिए। तो उत्तर देखते हैं। मेहरू निशा ने 1611 में जहांगीर से विवाह किया। किसने किया? मेहरू निशा ने 1611 में जहांगीर से विवाह किया और उसे नूरजहाँ का खिताब मिला। नूरजहाँ हमेशा जहांगीर के प्रति अत्यधिक वफादार रही और उसको समय समय पर सहयोग देती थी। नूरजहाँ के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए, जिसमें एक और स्वयं एक और उसके स्वयं के खिताब उत्कीर्ण थे और दूसरी ओर रानी नूरजहाँ के नाम से गढ़ा। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर सात कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ क्या कह रहा है? अकबर के धर्म संबंधी विचारों को संक्षेप में लिखिए। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। अकबर भारतीय इतिहास का प्रथम शासक था। अकबर भारतीय इतिहास का प्रथम शासक था जिसने विभिन्न धर्मों को समझने के लिए 1576 में आगरा में इबादत खाने की स्थापना की। इस इबादत खाने में विभिन्न धर्मों के बारे में जानने के उपरांत वह यह निष्कर्ष निष्कर्ष पर पहुँचा कि सभी धर्मों के मूल में शांति व दया का भाव अनुमान, दया का भाव अनुमान है, जिन्हें उसने सुलह ए कुल की नीति के माध्यम से अपने राज्य में लागू किया। इस प्रकार प्रश्न नंबर आठ कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर नौ देखिए। प्रश्न नंबर नौ क्या कह रहा है? मनसबदार और जागीरदार में क्या भिन्नताएं थी, लिखिए। चलिए उत्तर देखते हैं। पहले मनसबदार को समझ जाते हैं। मनसबदार राज्य सर, राज्य सरकार के उच्च अधिकारी होते थे जिनके पास राजनीतिक और प्रशासनिक अधिकार और कार्य होते थे। इसके बाद जागीरदार कौन होते थे? जागीरदार राज्य की ओर से कर वसूलने और उसका हिसाब किताब रखने का कार्य करते थे। इसके साथ ही जागीरदार एकत्रित कर, इसके साथ जागीरदार कर एकत्रित कर एकत्रित कर को मनसबदार को सौंप देते थे। इसके साथ क्या करते थे जागीरदार? जागीरदार एकत्रित कर को मनसबदार को सौंप देते थे। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर नौ कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर दस देखते हैं। प्रश्न नंबर दस में क्या कह रहा है? अकबर ने किन किन संस्कृत ग्रंथों का फारसी में अनुवाद कराया? चलिए उत्तर देखते हैं। अकबर ने कई संस्कृत ग्रंथों के फारसी में अनुवाद कार्य को संपन्न कराया। अकबर ने महाभारत, रामायण, लीलावती और योग वशिष्ठ जैसे कुछ उल्लेखनीय संस्कृत ग्रंथ को अनुवाद कार्य के लिए चुना था। रज़मनामा को महाभारत का फारसी अनुवाद है, में अनुवाद है, में भारत की घटना का विस्तृत चित्रांकन है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर दस यहाँ पे कंप्लीट होता है। इस प्रश्न नंबर दस के साथ आपका पार्ट चार मुगल साम्राज्य यहाँ पे समाप्त होता है। यदि बच्चों आपको हमारे द्वारा अध्याय चार मुगल साम्राज्य के जो प्रश्न उत्तर बताए ये आपके समझ आए हैं तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।